ओकी गाईज तो एंडुक्राइन सिस्टम लेक्चर बन में हम बात करेंगे आज हैपो थेलमस और पिनियल ग्लैंड की ठीक है अगर किसी ने हुमन बॉडी कंट्रूल का इंट्रू लेक्चर नहीं देखे तो प्लीज पहले उसको देखिए उसके बाद फिर इस लेक्चर को द को होता है तो है इसको लेक्चर का अग्र भाग दिमाग आग्र भाग तो इसका जो बेसल पाट हूता है ब्रेन या दिमाग का बेसल पाट इमेज में देखिए ये क्या है थैलिमस अगर गिजे ब्रेक करें इसमें है 具ी ने दो ब्हुडँ hebjar अलग रीजन है और इस त्वेलिमस के नीचे का जो रिजन होता है इसको केते हैं हम है और इसमें इमेज में ये है ठीलिमस रीजन ठीक है और thalamus के नीचे ये वाला जो black pinpointed region है this one dark spot region this is hypothalamus ठीक है तो ये हो गया location की बात कि हमारे दिमाग में कहां present होती है hypothalamus ठीक है दूसरी चीज hypothalamus basically क्या होता है hypothalamus ये जो region होता है ठीक है इस region में क्या होता है कुछ neurosecretory cells होती है तो इससे एक चीज़ समझ में आ रही है को नीउरो का मतलब कुछ neurones होती है security मतलब जिनका काम क्या होता है secretion करना ठीक है ऐसी neuron cells जो कुछ chemical substance को secret कर रहे होंगे ठीक है तो generally इनको कहा जाता है generally these are called nuclei क्या कहा जाता है इनको nuclei कहा जाता है ठीक है तो हम कहा सकते हैं कि hypothalamus is composed of nuclei और neurosecretory cells ठीक है अब neurosecretory हैं तो obviously कुछ ना कुछ secret कर रही होंगी और secret क्या करेंगी यह hormones ही करेंगी क्या करेंगी hormones क्यों क्योंकि आपको पता है कि glands always क्या secret करती है hormones और पहले हम पढ़ चुके हैं कि hormones क्या होता है एक non nutrient non nutrient chemical non nutrient chemical होता है जिसका काम क्या होता है messenger या फिर और बहतर हम इसको कहें तो हम कह सकते हैं intercellular messenger messenger मतलब intercellular मतलब cell के बीच में message लाने ले जाने का काम करता है दूसरी चीश यह बहुती कम मात्रा में या trace amount में secret होता है this is all about the hormone ठीक है तो सवाल यह आता है कि hypothalamus कौन से hormone secret करती है तो hypothalamus के जो hormone होते हैं इनको releasing hormone भी कहा जाता है कई बार क्या releasing hormones ठीक है शॉर्ट में जिनको कहते हैं RH ठीक अब इसके नाम से समझे है releasing hormones क्यों कहा जा रहा है क्योंकि ऐसा नहीं लग रहा कि यह किसी के release होने को regulate कर रहे होंगे लग रहा है ना तो यह regulate ही करते हैं basically यहाँ पे देखी दिमाग में ही दूसरी gland present होती है इस hypothalamus के नीचे तो दूसरा black pinpointed reason है यह जो होती है यह होती है pituitary gland P4 pituitary, G4 gland, puse granthi इस puse granthi को सरीर की master gland कहा जाता है है सरीर की master granthi ठीक है तो इस master granthi के secretion को जो control करती है that is hypothalamus ठीक है समझ में आ गया ना तो releasing का मतलब क्या हो गया है कि इस releasing का मतलब हो गया है कि जो pituitary glands होती है ध्यान से समझने वाल यह बात है pituitary glands ठीक है इस pituitary glands के जो hormone है उनके synthesis मतलब उनके निर्माड मतलब formation निर्माड जिसको हम कहते हैं या फिर उनके secretion स्राबन जिसको हिंदी में कहते हैं स्राबन ठीक है pituitary glands से synthesis या secret होने वाले हर एक hormone को किसके hormone की control करते हैं, regulate करते हैं hypothalamus से secret होने वाले releasing hormone इसलिए इसको कहा जाता है releasing hormone मतलब जब hypothalamus से hormones pituitary gland को message देंगे तब ही pituitary gland अपने अंदर hormone को synthesize करेगी और उनको secret करेगी तो कई बार hypothalamus को master of the master gland भी कहा जाता है master of master gland क्यों? क्योंकि ये सरीर की master gland ग्रंती को control करती है इसलिए कहा जाता है इसको master of the master gland ठीक? clear? अब for example हम इसके एक दो example लेते हैं hypothalamus से एक hormone secret होता है GNRH ठीक है? पहला hormone GNRH को हम full form में कहते हैं gonadotrophin hormone ये कहां से secret होता है? है बोथले मसे ये hormone secret होकर कहां पहुंचता है? pituitary gland के पास और pituitary gland फिर क्या secret करती है? pituitary gland secret करती है somato somato tropin या फिर कई बार इसको का जाता है gonadotrophin hormone ठीक है? और ये क्या होता है? एक growth hormone है और त्रंत ये hormone secret होता है cells में पहुंचता है और body की growth होने लगती है ठीक है? तो पहली चीज़ यहीं पर दूसरी चीज़ एक दूसरा hormone secret होता है जो को हम कहते है somatostatin ये भी hypothelumus से secret होता है ठीक है? और somatostatin secret होता है तो त्रंत कहां पहुंचता है? pituitary gland के पास में और pituitary gland को क्या message देता है? कि प्रीज stop the secretion of somatotropin या फिर gonadotropin hormone GEN ठीक है? तो ये दोनों hormones कहां से secret होते हैं? hypothelumus से ठीक है? और किस तरह से control करते है pituitary gland को? ये clear हो गया ना? कि gonadotropin GENRX release होता है किस से hypothelumus है? फिर कौन सा है? pituitary के पास और pituitary को message देता है कि now start to secret somatotropin जो कि growth hormone होर्मोने शरीर की ब्रदी के लिए आवस्यक होता है which is essential to growth of human body ठीक है? दूसरा जब particular एक level होना चीए है जब एक growth normal level पो हो रही होती है ठीक है? और एक जब समय आता है जब इसको रोगना होता है तो त्रंथ hypothermous दूसरा हर्मोन सीक्रेट करती है somatostatin ठीक है? वो क्या करता है? फिर pituiti के पास पहुंचता है फिर इसको message रहता है कि now stop the secretion of gonadotropin because there is no need of growth of cells या growth of somatic cells या body cells somato means somatic body cells or statin means stable now stop the growth ठीक है? इस तरह से क्या करती है? control करती है ठीक है? इसके अलावा बाकी जो hormones है जो यहां synthesized होते हैं वो है ADH anti-dioretic hormone ठीक है? दूसरा जो next hormone जो है वो है आपका oxytocin ठीक है? oxytocin तो यह दो hormones हैं ठीक है? जो hypothermous से ही C ADH का क्या होता है? इसकी full form होती है जनरली anti-dioretic hormone ठीक है? इसको कहते है anti-dioretic hormone यह hormone generally synthesized होता है किसके द्वारा hypothermous के द्वारा बट store रहता है pituiti glands में इसलिए यह secret होता है pituiti के द्वारा है ठीक है? यह द्वारा रखने वाली बात है synthesize कहा हो रहा है? निर्मार कहा हो रहा है? hypothermous के द्वारा और store कहां रहता है? pituiti glands में ठीक और इसका काम क्या है? यह basically nephron cell जो होती है excreti system में आपको याद आ रहोगा कुशिस कीजे recall करने कि nephron cell की जो cell membrane थी cell membrane इस cell membrane की जो H2O के लिए या gel के लिए जो permeability होती है उसको बढ़ा देता है permeability ठीक है? जिसे की क्या होता है? urine से पानी दोबारा blood में पहुँशने लगता है और इस तरह से क्या होता है? हमारे सरीर में ये osmo regulation का का काम करता है या फिर पानी या fluid की मात्रा को बनाया रखता है ठीक है? और अगर clear detail चाहिए है तो इसके लिए nephron या excreti system का ADH वाला lecture देखी clear हो जाएगा ठीक oxytation का का काम क्या होता है? oxytation को जनली कई बार इसको kissing hormones भी कहा जाता है ठीक? kissing hormones बहुत ज़्यादा imagination करने की जरूद नहीं है kissing hormones भी just simple हम कहा सकते है कि generally जो emotions होती है ठीक है? emotions मतलब किससे समझ माहारा जो प्यार की जो emotions होती जा हमारे अंदर feelings इस रहे की generate होती है तो उसमें क्या होता? oxytocin का level बढ़ जाता है ठीक है? और ये kissing का मतलब एक ही सी नहीं होता है ठीक है? जिसको आप imagine कर रहो है किसी का मतलब कोई भी हो सकता है जैसे मा बच्चों के साथ प्यार करती है पिदा बच्चों के साथ प्यार करती है ठीक है? एसे किसी का प्यार जब प्यार की जो प्यार की जो जनरेट होती है तो oxytocin के level बढ़ता है इसके अलाबा oxytocin milk ejecting में भी help करता है milk ejecting ठीक? milk ejecting मतलब after delivery जो mammals के जो mammy होते हैं इस्तन होते हैं ठीक है? वहाँ से milk को eject करने में यह oxytocin काफी help करता है इसका मतलब हम कहा सकते हैं कि lactation के दोरान feeding में baby के feeding में इसका oxytocin का बहुत बढ़ा रोल होता है ठीक है? और इसके कारणी इसका एक illegal use यह हम कहा सकते हैं misuse नहां कहाएक illegal जादा बहतर रहेगा illegal use होना सुरू हो गया है इंडिन गवर्णमेंट ने इस पर ban भी लगाया हुआ है ठीक है? तो यह hormones थे आपके और एक चीज़ और हाँ यह oxytocin आपके delivery के समय muscles contraction में भी help करता है मतलब pushing the baby ठीक है? deliver करने के लिए तो यह अपने बात की hormones जो की hypothalamus के उदारा secret होते हैं ठीक है? कौन-कौन से थे? basically जो मुख hormones में hormones जो आपको हमेसा के लिए याद रखने हैं जुनके साथ कोई भी compromise नहीं होना चीए वो हैं ADH and oxytocin ठीक है? और दूसरी चीज़ आपको याद रखने हैं कि secret होना लिए hormones को releasing hormone भी कहा जाता है ठीक है? ये कुछ चीज़ें आपको अचीछी तरसा याद रखनी है ठीक है? बाकी और वी चीज़ें जो से जुड़ी होंगी आगे glands में आती रहेंगे ठीक है? अब हम move करते हैं pineal glands की तरफ ठीक है? तो पहले उसकी location समझ लेते हैं image में देखे pineal glands ये जो back side में pinpointed black reason है पीछे की तरफ dorsal side में dorsal side of the brain this is called pineal gland pineal gland ठीक? तो ये तो ही इसकी location की बात अब हम बात करते हैं इसके function की pineal gland का function क्या होता है? तो pineal gland भी आपके कहाँ present होती है? pineal gland present होती है brain में ठीक है? और brain के किस पार्ट में? dorsal पार्ट में dorsal पार्ट ठीक है? thalamus के पीछे पार्ट में काम क्या होता है? pineal gland जो होती है basically इससे जो hormones होते हैं pineal gland से जो secret नमान वाला hormone होता है उसको कहा जाता है melatonin melatonin और melatonin hormones का जो काम होता है वो basically कई सारे function होते हैं इसके सबसे main काम होता है हमारी biological clock को maintain रखना biological clock का मतलब आपको साम होते ही नीन आनी शुरू हो जाती है ठीक है? और सुबह होते ही याँ खुल जाती है नीन करदम ठीक? जब भूग लगनी होती प्यास लगती है मतलब जो हमारी biological clock होती है basically वो सारी के सारी किसके द्वारा maintenance होती है spinyal glands के द्वारा जो कि hormones के द्वारा उसको control करती है इसके अलाबा इसका जो दूसरा काम है इसके अलाबा ये हमारे सरीर के pigmentation को भी control करती है pigmentation pigmentation का मतलब सरीर के complexion को ठीक है सरीर का complexion fair है या फिर fair के बाद या फिर dark है और ये fair dark किसके कारण होता है एक pigment होता है जिसको हम कहते है melanin pigment M-L-A-N-I-N melanin pigment ठीक है या फिर melanin जो भी प्रिनिशेट करें हम इस melanin pigment के secretion को या इसके level को कौन control करती है pineal gland किसके दोरा melatonin hormones के दोरा ठीक है तो या hormone क्या करता है melanin के level को control करता है जिससे क्या होता है pigmentation पर भी असर पड़ता है ठीक है तो ये हुआ pineal gland के बारे में इसके लाबाब कई बार pineal gland को third eye third eye of the human body भी कहते है क्यों कहते है third eye आपको पता नहीं कि because it maintain the biological clock जो चीज हमें नहीं दिखती है फिर भी हम उसके लिए respond करते है तो इसलिए क्या हो रहा जो आखों से नहीं देखती है उस situation के लिए respond करना मतलब ऐसा कोई third eye जैसी कोई चीज है हमारे brain में जो हमें उस चीज को महसूस कराती है ठीक है तो this is all about the hypothalamus and pineal glands next lecture में हम next glands की बात करेंगे ठीक है thank you for watching this video